जब सल्मान ने एक इंटर्व्यू में कहा मैंने गोली नहीं चलाई साल 1998 में सल्मान खान ने फिल्म हम साथ साथ हैं कि शूटिंग के दोरान जूदपूर के कांकणी में दो ब्लैक बग का शिकार कर दिया था 20 साल बाद उस मामले में उन्हें 10,000 रुपे जुर्माना और 5 साल जेल की सजा हो चुकी है वो जेल पहुंच भी चुके हैं वो बैरक नमबर 2 के कैदी नमबर 106 बन चुके हैं जब तक सल्मान कोट से जेल पहुंचे हमने उनका 10 साल पुराना एक इंटर्व्यू खोद कर निकाल लिया साल 2008 के इस इंटर्व्यू में उन्होंने कहा था कि ब्लैक बग का शिकार उन्होंने नहीं किसी और ने किया था किसने उन्होंने नहीं बताया इंडिया टुड़ी के एक शो ओन दे काउच विद कोयल में कोयल पुरी के साथ बात करते हुए सल्मान ने अपने पिछले जेल एक सपीरियंस के बारे में भी बात की पढ़िये उनके उस इंटर्व्यू का एक आउश कोयल जेल में आपका जीवन कैसा था सल्मान मजेदार कोयल सही में सल्मान हसते हैं कोयल आपने बताया था कि वहाँ आप सोचते थे कि कैसे अपनी लाइफ को वापस पटरी पर लाया जाए ऐसा कुछ नहीं था सल्मान मैं वहाँ जाकर बिल्कुल ब्लैंक हो गया था मैं वहाँ चिल था मुझे बस बात्रूम की टेशन थी और कच्रे की मैं तीन चार बार अंदर गया और बाहर आया बस यही था और क्या अगर आपको कोई वहाँ जेल भेजना चाहता है तो आप चुप चाप चले जाते हैं जिस चीज के लिए आपको सजा मिल रही है अगर आपने वो काम नहीं कि गया है तो आप सिर उंचा करके जाते हैं कोयल आपको वहां बहुत सारे लोगों के साथ रहना पड़ता था सल्मान यहां की पुलिस कस्टड़ी में तो हां यहां पर 9 से 10 कमरे हुआ करते थे और हर कमरे में 9 से 10 लोग एक टॉयलेट एक बात्रूम बस यही था लेकिन जब आप जुड़ी शियल कस्टड़ी में जाते हैं तो वहां आपको एक अलग सुईट मिलता है मुस्कुराते हुए कोयल वहां आपसे कौन-कौन मिलने आता था सल्मान एक कैड़ी वही आपके लिए सुबहत चाय लेकर आता है फिर दोपैर में लंच बाहर एक गाड होता है आ इस समय आपकी बॉडी बिल्डिंग का क्या हुआ था सल्मान मैं जेल में ही पुश अप और क्रॉंचेज करता था पेट की एक सरसाइज करता था वहां दिन में तीन बार में वर्क आउट करता था